जो आज का topic है बहुत ही easiest topic है CSP का The topic is local search for CSPs इस topic का basic funda पता है हमें कोई मज़ी problem दी है हमने उस problem को इस तरीके से solve करना है The first step is हम randomly values उसको assign करतेंगे Second step क्या होगा कि मान लो एक दो तीन चार चार खाने है हमने randomly values उसको उसके पद पहला खाना उठाया इसकी value को देखूंगा मैं कि यहाँ पर यह value प्लेस करने पर कितने ऐसे constraints है जो violate हो रहे है कितने ऐसे constraints है जो violate हो रहे है For example, n queens problem है अब n queens problem क्या कहती है कि अगर कोई queen मैंने इस box में रखी है तो वो ना यहाँ पर उसको कोई conflict आना चाहिए उपर पढ़ी हो या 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 कहीं पर मैं ने पढ़ी हो नी चाहिए ना ही diamonds में n queens problem है अब यही चीज़ अगर मैं n queens problem में local search use करके करो तो कैसे होगा उसके लिए मैंने क्या किया सबसे पहले randomly यह values आठ queens ऐसे रखती randomly उसका first step ही यही है कि मैं randomly values को रखूँगा second step है minimum conflicts मतलब अब मैं values को देखूँगा जैसे for example मैंने उठाया इस value का किसी भी एक value को इसको उठा दिया इसको देखा इस queen को यहाँ पर रखने से मेरे number of conflicts कितने आते हैं देखो ध्याँ से देखना इस बात को यहाँ बताब कोई conflict नहीं है ऐसे भी नहीं है बट अगर मैं इसको diagonally देखूँगा तो यह रहा एक conflict अगर इसको diagonally यहाँ सभी देखा जाए तो यह रहा दूसरा conflict तो इसमें number of conflicts यह लिखे मैंने यह दो conflict है अब मैं इसकी position change करूँगा अब यहाँ से उठा कि यहाँ लाँगा तो देखूँगा कि ऐसे conflicts और arise होगे एक और आपको दिखाता हूँ यह रखा हुआ है अभी इसी situation में अगर मैं इसके number of conflicts जूनता हूँ तो इसके number of conflicts तीन आते हैं कैसे? सबसे पहले एक conflict यह रहा दूसरा conflict यही बनाया हुआ है और तीसरा conflict यह रहा तो यह है आपकी local search अब मेरा इसमें aim क्या है मैंने values तो randomly दे दी वर तब मैं एक-एक value को ऐसे उठाऊँगा सबसे पहले मैंने इसको उठाया इसके number of conflicts देखे उसके number of conflicts दो आ रहे हैं उसके बाद मैं देखाँगा कहां पर सबसे जादे number of conflicts आ रहे हैं या सबसे कम number of conflicts देख लो जो मर्जी आपकी for example मैंने minimum number of conflicts वाला उठाया one वाला कोई भी एक जहां पर one conflict आ रहे है उस value को उठा लिया जैसे यहां पर भी देखे हो तो एक conflict आ रहे है मैंने इसी को मानलो उठा लिया अब मैंने इसको उठा कि यहां पर shift किया अब मैं यहां पर इसको रखने पर कितने conflicts आ रहे हैं वो देखूँगा एक दो conflicts आएंगे उसके बाद मैं इसकी position को यहां पर लेकिए आँगा ऐसे ही करते करते मैं सभी की positions को ऐसे लेकूँगा हाँ no doubt यह बहुत ही लंबा method जिसको कहते हैं ना कि विल लेओ ता कम करो है ना तो यह उसी sort of method है बढ़ हां यह एक local search का तरीका है वही कि क्या पता हमें बहुत जल्दी इससे solution मिल जाए इसमें हमारा main aim क्या है हमने minimum conflicts arise करवाने है जो conflicts हैं उनको minimize करवाने है यहां पर जो conflicts है conflicts मतलब constraints violate होना अब इसके यह constraint थे जो मैंने आपको बताया है अब यह अगर constraint violate हो रहा है तो मतलब conflict occur कर रहा है and हमने minimum number of conflicts रखने है and secondly eliminate the violated constraints यह दो basically आपको answer लिखने हो यह दो points help करेंगे यह बाते मैंने आपको हिंदी में बता दी कि eliminate करना है violated constraints को यह constraints को violate कर रहा था यहाँ पर रखने पर 8th queen को तो इसको यहाँ से इस position से eliminate करके यहाँ पर रखा फिर उसके मैंने check किया and so on सभी की values check करूँगा and ultimately मेरे पास 8th queen solution का problem का जो solution होता है वो आ जाएगा So this is the most easiest topic in CSP local search for CSP Thank you for watching this video Please subscribe to my YouTube channel for further such videos on artificial intelligence and other computer science related subjects Thank you